Hello friends, good morning, Radhe Radhe. कैसे हैं आप सब? और ये देखिए सनराइज़ हो चुका है और इस समय छः बज चुके हैं और आज है संडे, यानी कि छुट्टी का दिन। हस्बैंड और बच्चे दोनों घर पर ही हैं और जैसा कि हम सब जानते ही हैं कि छुट्टी वाला दिन बहुत ही ज़्यादा हम हाउसवाइफ के लिए बिजी रहता है और आज किसी के आने की बहुत ही ज़्यादा खुशी भी है और कोई आज घर से जाने वाला भी है और उसके लिए थोड़े से मन उदास भी है। लेकिन ये तो कुदरत का नियम है, जो आया है वो जाएगा ही, तो उसके जाने की भी हम आज खुशी मनाएंगे। तो यहाँ पर हमने चाय बनाने के लिए रख दी थी। आज हम दो कप चाय बना रहे हैं क्योंकि हस्बैंड भी घर पर ही हैं। चाय में दो तीन उबाल आ चुके हैं और जब तक चाय पक रही थी मैं ब्रश कर आई थी और यहाँ पर चाय बनकर पूरी तरह से तैयार हो गई है। तो इधर हम चाय को छान लेते हैं, आप लोग भी आ जाइए और हमारे साथ चाय पी लीजिए। और इधर सवा छः बजे का टाइम था और ये देखिए कबूतर आ चुके थे और काफ़ी कबूतर दाना खा भी चुके थे। तो जो कबूतर बच गए वो दाना खा रहे थे क्योंकि आज दाना डालने में हमें थोड़ा सा लेट हो गया था। उसके बाद तुरंत ही मैं नहाने चली गई थी। बेटी ने मंदिर को साफ़ कर लिया था और ये देखिए आज हमारे गणपति कितने सुंदर लग रहे हैं। आज पांचवा दिन है गणपति का और आज हम गणपति विसर्जन करेंगे, इसलिए थोड़ा सा मन में दुख हो रहा है क्योंकि जब गणपति आते हैं तो बहुत ही ज़्यादा खुशी होती है और उनके जाने पर थोड़ा सा मन उदास हो जाता है। और आज ही के दिन राधा अष्टमी भी है, तो राधा रानी आज हमारे घर में आ रही है तो उसकी बहुत ही ज़्यादा खुशी है। संडे के दिन हस्बैंड और बच्चे दोनों घर पर ही हैं, इसलिए आज पाँचवें दिन ही हम गणपति विसर्जन कर रहे हैं क्योंकि दस दिन बाद फ्राइडे पड़ेगा और उस दिन किसी की भी छुट्टी नहीं होगी। तो इसलिए बेटी ने कहा मम्मी आज पाँचवें दिन ही हम विसर्जन कर लेंगे। तो यहाँ पर हम लोग पूजा कर चुके थे, उसके बाद हमने पाठ कर लिया था और पाठ करने के बाद मैं यहाँ पर आरती करने लगी थी। आरती करने के बाद आज सिंपल सा ही हमने ब्रेकफास्ट बनाया था। ब्रेकफास्ट के बाद ही तुरंत हम गणपति जी का भोग लगाएंगे और राधा रानी की भी फेवरेट dahi arbi ki sabji बनाएंगे, जिसकी रेसिपी हम आप सबके साथ शेयर करेंगे। चलिए तो फटाफट से हम ब्रेकफास्ट बना लेते हैं। रात में हमने चने भिगो कर रख दिए थे प्रेशर कुकर में। अब हम चनों को डाल देंगे और साथ में थोड़ा सा नमक डाल देंगे और इन्हें सात से आठ सीटी आने तक हम कुक कर लेंगे। चने बहुत जल्दी बनकर तैयार हो जाते हैं और थोड़ा हेल्थी भी ये ब्रेकफास्ट रहता है। चने उबल गए थे, अब इसमें हमने पनीर, टमाटर, खीरा डाल दिया था और ये ब्रेकफास्ट बनकर बिल्कुल तैयार हो गया था।
कान्हा को भी हमने इसी का भोग लगा दिया था। इधर यहाँ पर हमने अरबी ली है। अरबी को छील कर लंबा पतले टुकड़ों में हमने काट लिया है। और ये है चार चम्मच दही। दही को हल्का सा हमने फेंट लिया था। और ये धनिया, दो हरी मिर्च और अदरक, इनके हम एक पेस्ट तैयार कर लेंगे। अरबी की सब्ज़ी हम देसी घी में बनाएंगे। सरसों के तेल में आप राधा रानी का भोग कभी मत बनाइएगा। यहाँ घी गर्म हो गया है। अरबी को अच्छे से हम पहले ही धुल के पहुँच चुके थे। अब अरबी को हम डाल देंगे घी में और इसको चलाते हुए लगातार हम फ्राई करेंगे जब तक कि अरबी पे हल्का सा गोल्डन कलर ना हो जाए। सात से आठ मिनट में आपकी ये अरबी बढ़िया से फ्राई हो जाएगी और जब तक ये फ्राई होगी थोड़ी सी ये गल भी जाएगी। राधा अष्टमी के दिन तो मिठाई की दुकान पर भी राधा रानी का ये अरबी का भोग मिलता है। जो लोग वृंदावन गए हैं वो इस बात को जानते होंगे। तो इधर देखिए अरबी हमारी अच्छे से फ्राई हो चुकी है और इसे आप हाई फ्लेम पर ही फ्राई करिएगा और इसे आप फास्ट में भी बनाकर खा सकते हैं। इसमें कोई ज़्यादा मसाले नहीं पड़ते हैं और जो मसाले पड़ते हैं वो हम लोग फास्ट में खाते ही हैं। तो इधर देखिए अरबी पे हल्का सा गोल्डन कलर आने लगा है। अरबी हो गई है अच्छे से फ्राई। ये देखिए हम आपको पास से दिखाते हैं, हल्का सा इस पर गोल्डन कलर आ गया है। इससे ज़्यादा इसे फ्राई नहीं करेंगे, कट करके भी दिखाते हैं। और ये देखिए तीस चालीस परसेंट तक अरबी गल भी चुकी है। इसको हम निकाल लेते हैं। एक बात हम यहाँ पर आपको और बता दें, रखी हुई अरबी को आप यूज मत करिएगा, फ्रेश अरबी ही आप लीजिएगा, क्योंकि रखी हुई अरबी जल्दी से गलती नहीं है। तो यहाँ पर हमने अरबी को निकाल लिया है। कढ़ाई में दो चम्मच तेल डाला है और उसी में डाल दिया है एक चम्मच जीरा और एक चम्मच अजवाइन। जीरा और अजवाइन दोनों को अच्छे से चटकने देंगे। दोनों चीज़ें जब अच्छे से चटक जाएं तब हम इसमें डाल देंगे अपनी अरबी। अरबी को डाल देते हैं। अरबी को पहले ही हमने फ्राई कर लिया था, इसलिए दोबारा से इसे फ्राई करने की ज़रूरत नहीं है। बस अच्छे से मिक्स कर लेते हैं हम इसे। अब इसमें डाल देंगे एक चम्मच काली मिर्च पाउडर। काली मिर्च पाउडर भी हम लोग फास्ट में खाते ही हैं। मिर्च पाउडर को मिक्स करेंगे और अब इसमें डालेंगे दही। जो दही हमने फेंट कर रखा था वही दही हम इसमें डाल देते हैं और अच्छे से चला लेते हैं और साथ में डाल देंगे अदरक, हरी मिर्च और धनिए का पेस्ट। अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और इसमें कोई भी मसाला नहीं जाएगा। बस अरबी की सब्ज़ी इन्हीं मसालों से पककर तैयार हो जाएगी। अभी इसमें काफ़ी ग्रेवी है।
अब डालेंगे नमक। अगर आप फास्ट के लिए बना रहे हैं तो इसमें आप व्रत वाला नमक डाल लीजिए और अगर फास्ट के लिए नहीं बना रहे हैं तो आप इसमें सादा नमक डाल लीजिए। नमक को भी चलाते हुए मिक्स करेंगे और इसको हम ढक देते हैं जब तक कि अरबी पूरी तरह से हमारी पक ना जाए और ये जो चटनी का ग्रेवी थी ये सूख ना जाए। और ये देखिए अरबी बिल्कुल पक चुकी है और इसे पकने में हमें तकरीबन आठ से दस मिनट लग गए थे। लो फ्लेम पर हमने इसे पका लिया है और अब डाल देंगे कटा हुआ हरा धनिया। तो राधा रानी की फेवरेट dahi arbi ki sabji बनकर तैयार हो गई। आपको ये भोग कैसा लगा ज़रूर बताइएगा और राधा अष्टमी पर इसे ज़रूर बनाइएगा। बेटी ने बना लिया था मटर पनीर और ये है हमारे बप्पा और राधा कृष्ण का भोग। भोग की थाली आपको कैसी लग रही है ज़रूर बताइएगा। और बप्पा को भोग लगाने के बाद तुरंत ही हम बर्तन धुलने लगे थे, क्योंकि भोग बनाने में भी हमें दो बज गए थे और बप्पा को भोग लगाते लगाते ढाई बजे का टाइम हो चुका था और चार बजे के टाइम पर हमें बप्पा के विसर्जन के लिए भी जाना था, इसलिए तुरंत ही हम लोग खाना खा लिए थे और मैं इधर बर्तन धुलने लगी थी, क्योंकि ये सब काम करने में भी एक डेढ़ घंटा हो ही जाता और अगर ये काम अभी नहीं करते तो विसर्जन के लिए लेट हो जाते। तो यहाँ पर मैं धुल रही थी फटाफट बर्तन और बर्तन धुलने के बाद तुरंत ही मैंने चूल्हा साफ़ कर दिया था और किचन अच्छे से साफ़ कर दिया था। आज बप्पा का विसर्जन था तो मन बहुत ख़राब सा हो रहा था। बप्पा आए थे तो बहुत ही खुशी थी। अब मंदिर भी खाली खाली सा लगेगा और दो तीन दिन तो थोड़ा सा अजीब लगता ही है। हमारे घर कोई मेहमान भी आता है ना और वो जब जाता है तो घर खाली खाली सा लगता है। तो बस बिल्कुल बप्पा का भी ऐसा ही है। बप्पा थे तो घर में थोड़ा काम था, ये भोग बनाना है, ये करना है और अब बप्पा चले जाएंगे तो बस फिर पहले जैसा ही रूटीन हो जाएगा। पर कहते हैं ना, प्रकृति का नियम होता है, जो आता है वो जाएगा भी। बप्पा अपने घर जा रहे हैं और उन्हें हम खुशी खुशी विदा करेंगे। इधर कुछ कपड़े पड़े थे, इनको फटाफट से हम तय कर लेंगे और विसर्जन के लिए जो जो सामान हमें ले जाने हैं उसकी हमने तैयारी कर ली थी। और ये देखिए हमारे हस्बैंड गणपति जी को लेके चल दिए हैं। आगे मेरा बेटा जा रहा है और पीछे हम लोग भी अपना जा रहे हैं। गणपति जी का विसर्जन हम एक नहर में करेंगे। हमारे घर से पाँच छः किलोमीटर की दूरी पर ही एक नहर है। वहाँ और भी बहुत सारे लोग गणपति विसर्जन के लिए आते हैं। नहर में पानी भी अच्छा था और पानी साफ भी था। तो बस यहाँ पर हम अपने फ्लैट की बेसमेंट में आ गए हैं। यहाँ पर गाड़ियाँ खड़ी होती हैं तो बस हम लोग गाड़ी में बैठ लिए थे और गणपति का विसर्जन के लिए चल दिए थे। आज का ब्लॉग यहीं ख़त्म करते हैं। कैसे लगा आपको आज का ब्लॉग कमेंट करके ज़रूर बताइए। ब्लॉग अच्छा लगे तो उसे लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना।